हमेशा से निम्नम अध्यमवर्ग और गरीब के जीवन की एक बड़ी चिंता रही है बिमारी में क्या करना बिमारी का इलाज बजेट में प्रस्तूत की गई नई योजना आयुश्मान भारत इस आयुश्मान भारत योजना समाज के इन सभी वर्गों को जिसको हम कहें दलीद, पीडीद, सोशीद, वंचीद, महला, गरीद, निम्नगरीद, मध्यमवर्ग इन सब को बिमारी की जो आफ़त आ जाती है उससे मुक्ति दिलाने की उससे चिंता कराने की चिंता से मुक्ति दिलाने का एक बहुत बड़ा कदम है इस योजना का लाप देश के लगवक दस करोड गरीब और निम्नमध्यमवर्ग के परिवारों को मिलने वाला है याने करीब करीब 45 से 50 करोड नागरिक इसके लाभार्थी बनेंगे इसके दाइरे में आएंगे इन परिवारों को चिन्नित अस्पतालों में पति वर्ष पांच लाख रुपिये तक के मुप्त इलाज की सुविधा मिलेगी सरकारी खर्चे पर शुरू की गई यह दुनिया की और मैं बहुत जिम्मेवारी से कहता हूं सरकारी खर्चे शुरू की गई यह दुनिया की अब तक की सबसे बड़ी हेल्थ एश्वामंस योजना है हिल्थ केर योजना है देश की सभी बड़ी पंचायतों में लगभग देड़ लाख हिल्थ वैलनेस सेंटर की स्थापना का करने का कदम भी बहुती प्रशंस निया है इससे गाउं में रहने वाले लोगों को स्वास्त सेवाएं सुलब होगी देश भर में 24 नए मेडिकल कॉलेज की स्थापना से लोगों को इलाज में सुविजा तो बड़ेगी ही साथ साथ विवाओं को मेडिकल की पढ़ाई में भी आसानी होगी हमारा प्रयास है कि देश के हर तीन संसद्य एक शेत्रों के बीच तीन पार्लामेंटरी कॉंस्टेंसे के बीच कम से कम एक मेडिकल कॉलेज अवश्च्च हो कर तीन पार्लामेंटरी कॉंस्टेंसे कॉंस्टेंस